लास्ट क्लास में हम लोगों ने अलाउंसेस स्टार्ट किए थे और कुछ अलाउंसेस हमने लास्ट क्लास में कवर भी कर लिए थे, तो आज की क्लास में हम बचे हुए अलाउंसेस को कवर करेंगे। सबसे पहले तो हम यही रिवाइज करेंगे कि हमने कौन-कौन से अलाउंसेस पढ़ लिए हैं और हमारे कौन-कौन से अलाउंसेस बचे हुए हैं। लास्ट क्लास में मैंने आपको इसके लिए एक छोटा सा डायग्राम बना के दिखाया था, तो आइए पहले हम उसी डायग्राम को रेफर करते हैं। मैंने आपको ये डायग्राम लास्ट क्लास में दिया था और इसमें मैंने आपसे कहा था टैक्सेबिलिटी ऑफ अलाउंसेस हम डिस्कस कर रहे थे। डियरनेस अलाउंस हमेशा हमेशा पूरा टैक्सेबल होता है और एंटरटेनमेंट अलाउंस की हमें डिडक्शन मिलती है। इन दोनों अलाउंसेस को छोड़ करके बाकी जितने भी अलाउंसेस हैं उनकी हमें एग्जेम्पशन मिलती है, इसीलिए मैंने इन दोनों अलाउंसेस को पहले सेपरेट कर दिया। इसमें हमने ऑफिशियल ड्यूटीज वाले अलाउंसेस पढ़े थे जिसे हमने बुलाया था डीटीसी हुआ। अब हम पढ़ दूसरे ये हमने डिस्कस किए थे personal expenses, allowances to meet personal expenses, जिसमें हमने डिस्कस किया था चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस, साथ ही साथ डिस्कस किया था हॉस्टल एक्सपेंडिचर अलाउंस, और इसमें हमने एक इंपॉर्टेंट अलाउंस डिस्कस किया था ट्रांसपोर्ट अलाउंस, जिसकी लिमिट इस साल बढ़ गई है। प्लस बाकी अलाउंसेस इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बस एक बार रीड कर लेना। जैसे अंडरग्राउंड अलाउंस था, ट्राइबल एरिया था, ज्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। अंडरग्राउंड अलाउंस पढ़ लेना और एक ट्राइबल एरिया अलाउंस पढ़ लेना। तो सर ये हमने कवर कर लिए थे और ये हमने कवर कर लिए थे, ये बहुत सिंपल थे। इनमें जितना भी अमाउंट आप स्पेंड कर देंगे उसकी तो एग्जेम्पशन मिल जाएगी, जो बच जाएगा वो टैक्स हो जाएगा। और इसमें हम देखते थे कितना अलाउंस है और कितनी लिमिट है, तो इसमें लिमिट याद करनी पड़ती है। अगर लिमिट और जो अमाउंट मिला था दोनों में से जो भी लेस हो वो यहाँ एग्जेम्प्ट मिल जाता था। <clears throat> अब मेरे पास एक बड़ा अलाउंस था, हाउस रेंट अलाउंस, जो कि हमने लास्ट क्लास में लिखा था कि आज डिस्कस करना है, और एक छोटा सा अलाउंस मेरे पास और है, special allowance for employees working in any transport system. आइए जी, ये अलाउंस है, इसका कोई नाम नहीं है, कोई नाम नहीं है, इसको बोलते हैं अलाउंस। किसको मिलता है? उन एम्प्लॉइज के लिए है जो वर्क करते हैं इन एनी ट्रांसपोर्ट सिस्टम। तो आपको पता है ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्या हो सकता है। एक तो हो सकता है सर सरफेस, सरफेस वाले में या तो रोड होगा या रेलवे होगा या फिर बाय एयर होगा या फिर बाय वाटर होगा। यानी कि ये अलाउंस केवल उन्हीं एम्प्लॉइज के लिए है जो कि ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काम करते हैं, बाकी लोगों के लिए नहीं है। और ये अलाउंस हमारे पास एग्जेम्प्ट होता है यही लिख लेते हैं, exempt up to minimum of 70% of allowance या फिर 10,000 rupees per month whichever is less, ये आपका एग्जेम्प्ट होगा। ठीक है, तो पहले इन सभी के ऊपर बेस्ड एक छोटा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर वापस अपने एचआरए को डिस्कस कर लेंगे। देखिए जी, बुक में क्या लिखा है। बुक में लिखा हुआ है, if any fixed allowance is given by the employer to the employee, कौन सा employee? Who is working in any transport system. तो आप रोडवेज में काम कर रहे हैं, रेलवे में काम कर रहे हैं, किसी, अ, एयर कंपनी, फ्लाइट कैरियर्स के पास काम कर रहे हैं, शिपिंग कंपनी में काम कर रहे हैं, उनके लिए क्यों मिलता है? तो उनके कुछ पर्सनल एक्सपेंसेस ना बढ़ जाते हैं। जो लोग, अ, ट्रांसपोर्ट सिस्टम में काम करते हैं उनके कुछ पर्सनल एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं, इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि उनके एम्प्लॉयर उन्हें ये अलाउंस देते हैं, इसका कोई नाम नहीं है और ये एग्जेम्प्ट होगा 70% ऑफ अलाउंस, जितना अलाउंस मिलेगा उसका 70% ले लीजिए या 10,000 per month whichever is less. ठीक है सर, आइए जी मेरे साथ एक छोटा सा क्वेश्चन पढ़ लीजिए, उसके बाद हम एचआरए पर चलते हैं। Are is employed as pilot in Air India. बहुत मजे की जिंदगी है, बहुत रईस है, पायलट है। <laughs> तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम का एम्प्लॉय हो गया। He is in receipt of the following, क्या क्या मिलता है उसको? बेसिक सैलरी मिलती है 50,000 पर मंथ, बोनस। अब सर हमने बोनस के बारे में कुछ नहीं पढ़ा, तो बेटे आपको बता दें हम जिसके बारे में नहीं पढ़ाएँगे इसका मतलब वो पूरी तरह से टैक्सेबल है। एंटरटेनमेंट अलाउंस, सर हमने ये पढ़ा था, इसका खास ट्रीटमेंट होता है, पहले इसे इनकम में इंक्लूड करते हैं और फिर बाद में जाके इसकी डिडक्शन दे देते हैं, तो ये एक स्पेशल किस्म का अलाउंस होता है। यूनिफॉर्म अलाउंस, ये हमारे डीटीसी हुआ या कैट हुड का अलाउंस है, इसमें जितना खर्च किया जाएगा उतनी एग्जेम्पशन मिल जाएगी और रिमेनिंग टैक्सेबल हो जाएगा। और क्योंकि वो पायलट है उसे दिया जाता है 6000 per month allowance to meet personal expenses during the performance of his duties in the transport system. Compute income under that salary. चलिए जी, हमसे सैलरी निकालने को कहा गया है, निकाल देते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर बताइए। हमारे एडिशन का पेज नंबर है 47। हमसे कहा गया है कंप्यूट कीजिए इनकम फ्रॉम सैलरी। हालाँकि बेटे सैलरी चैप्टर में बहुत सारे छोटे-छोटे प्रोविजंस हैं और टोटल सैलरी निकालना सीखना बहुत देर की बात है, लेकिन फिर भी कभी-कभी हम बीच में आपको सिखाते रहेंगे। जितने कंपोनेंट पढ़ लिए हैं कम से कम उतनी सैलरी हम निकालना सिखाएँगे। नंबर 1, हर एम्प्लॉय को मिलता है बेसिक सैलरी। जितनी भी बेसिक सैलरी मिलेगी सारी की सारी पूरी तरह से टैक्सेबल होती है। इसे मिलता है 50,000 पर मंथ, तो ये टोटल अमाउंट हो गया 6 लाख। अच्छा, इस क्वेश्चन में डियरनेस अलाउंस नहीं है, लेकिन आगे से डियरनेस अलाउंस पता चलेगा, सबको दिए जाते हैं, ये भी पूरी तरह से टैक्सेबल होते हैं। सर कोई बोनस मिले, कोई कमीशन मिले, कोई फी मिले, तो ये सब भी फुल्ली टैक्सेबल होते हैं। और हमारे क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ बोनस दिया हुआ है, 2 मंथ की बेसिक सैलरी, एक मंथ की बेसिक सैलरी है 50,000, तो 2 मंथ की हो गई 1 लाख। उसके बाद मिला एंटरटेनमेंट अलाउंस, पूरा इंक्लूड कर लो पहले तो एंटरटेनमेंट अलाउंस हमें मिल रहा है 1500 पर मंथ, ये हो गया 18,000। नंबर 5, यूनिफॉर्म अलाउंस। तो बेटे डीए और एंटरटेनमेंट अलाउंस को छोड़ करके बाकी सब पर मिलती है एग्जेम्पशन, और एग्जेम्पशन का मतलब होता है जितना अमाउंट रिसीव्ड हुआ है उसमें से जितना अमाउंट एग्जेम्प्ट है साथ ही साथ माइनस कर दो, और जितना टैक्सेबल पोर्शन होगा सिर्फ वही यहाँ पर आपको लेके आना है। तो सर हमें यूनिफॉर्म अलाउंस रिसीव हुआ था 1200 पर मंथ, 14,400, और उसने स्पेंड कर दिया था इसमें से 8000, तो रिमेनिंग 6400 उसका टैक्सेबल हो गया। फिर नंबर 6, उसको मिला था स्पेशल अलाउंस, और मैंने बताया बाकी सब अलाउंसेस में रिसीप्ट माइनस एग्जेम्प्ट चलता है, तो रिसीव्ड हुआ था सर 6000 पर मंथ, तो ये हो गया 72,000, और उसका एग्जेम्प्ट हो जाएगा 70% या 10,000 पर मंथ। तो यहाँ पर मुझे तो दिखाई दे रहा है कि 70% कम है, तो 6,000 का 70% 4200 इंटू 12। अब मैंने लिखा नहीं है तो बच्चे कई बार कंफ्यूज हो जाएँगे, सर ये कैसे आ गया। 60% ऑफ स्पेशल अलाउंस 4200, सॉरी सॉरी 70%, ठीक है। और मुझे पता है कि 70% ही कम है, वरना लॉ में तो लिखा है 70% या 10,000 per month which ever is less. ठीक है सर, तो ये आ गया 50,400, तो 600 1 11,600, ये गलत हो गया, 21,600। इसको जोड़ करके नाम देते हैं gross salary. 6 lakh plus bonus 1 lakh plus 18,000 plus 6400 और प्लस इक्कीस छह सौ, seven lakh forty six thousand.
इसमें से डिडक्शन, अब हम हर बार डिडक्शन नहीं लिखेंगे, इस बार आपको लिख के दिखा रहे हैं। डिडक्शन तभी लिखेंगे जब किसी को मिलनी हो तभी लिखेंगे, अदरवाइज नहीं लिखेंगे। दो ही डिडक्शन होती हैं, एक होता है एम्प्लॉयमेंट टैक्स, क्वेश्चन में दिया ही नहीं था, और दूसरा होता है हमारा एंटरटेनमेंट अलाउंस। आपको याद होगा एंटरटेनमेंट अलाउंस की डिडक्शन मिलती है सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को, और एयर इंडिया का एम्प्लॉय गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, एयर इंडिया कोई गवर्नमेंट कैरियर नहीं है, ठीक है। गवर्नमेंट भले इसको थोड़ा सा हेल्प कर देती है, ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय नहीं है, इसीलिए इसको कोई डिडक्शन नहीं मिलेगी। Net salary seven lakh forty six thousand. Sir अगर ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता तो डिडक्शन कितनी मिलती, रिवाइज कर लेते हैं, बताओ। सबसे पहले कितना अमाउंट मिला, 20% ऑफ बेसिक सैलरी ओनली और 5000 which ever is less, खत्म। प्रोविजंस को याद करना बहुत जरूरी है, अगर प्रोविजन याद नहीं होंगे तो फिर आप लोगों को दिक्कत होगी। ठीक है सर, तो हम लोग आगे बढ़ जाते हैं एचआरए के ऊपर। House Rent Allowance. अब बेटे हमने आपको पहले भी ये बात समझाई थी जब एंटरटेनमेंट अलाउंस बताया था कि एम्प्लॉयर जो है एम्प्लॉय का बर्डन शेयर करने के लिए उसे एक्स्ट्रा पेमेंट देता है, कैश पेमेंट देता है, जिसे हम बोलते हैं अलाउंस। हमारे अलग-अलग एम्प्लॉइज की ना अलग-अलग नीड होती है, इसलिए हम उन्हें सिर्फ कॉमन अमाउंट नहीं देते, उनके हर एक्सपेंसेस के लिए हम अलग-अलग प्रोविजन करते हैं ताकि जिसके ऊपर वो कंडीशन अप्लाई हो रही है वो कंसिडरेशन सिर्फ उसी को मिले। अब आया बेटे हाउस रेंट अलाउंस। तो जनरली एम्प्लॉयर क्या कहता है, एम्प्लॉयर कहता है कि जो लोग रेंट पे करते हैं उनका ज्यादा बर्डन होता है, तो उन्हें हम एक एक्स्ट्रा पेमेंट दे देते हैं जिसका नाम है हाउस रेंट अलाउंस। नाम बता रहा है कि आपके मकान के किराए का बर्डन शेयर करने के लिए अलाउंस दिया जा रहा है, एम्प्लॉयर दे रहा है। It is called house rent allowance.
ठीक है। अब गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, नॉन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो, कोई भी एम्प्लॉय हो, सबके लिए एक ही जैसे रूल है। ठीक है, तो सभी बच्चे लिखेंगे HRA is given by the employer to employee for reducing, for reducing the burden of rent. Employee कह रहा है कि देखो मेरे को अपने घर का किराया भी देना है, मेरा आपकी सैलरी से काम नहीं चलता। हमने कहा अरे तेरी सैलरी बढ़ाऊँगा तो तेरा पड़ोसी भी बढ़ा लेगा, उसको तो घर का किराया देना नहीं पड़ता, तो इसलिए जिन्हें घर का किराया देना पड़ता है उन्हें कई बार एम्प्लॉयर अलग से पेमेंट दे देता है। एम्प्लॉयर की मर्जी है वो दे या ना दे, अगर दे रहा है तो इसका नाम रख देते हैं हम house rent allowance. HRA is exempt up to minimum of following. Following लिखो या फॉलोइंग थ्री लिखो, तीन क्लॉजेज हैं। नंबर वन, सबसे पहला actual HRA received. Actual HRA received कितना था। दूसरा, rent paid minus 10% of salary, और इस सैलरी को मैंने एक स्पेशल इंपॉर्टेंस देनी है। और number three, for big cities, big cities मतलब अगर एम्प्लॉय दिल्ली में रहता है, बॉम्बे में रहता है, कोलकाता में रहता है या चेन्नई में रहता है, तो इन सब जगहों पर के लिए 50% of salary. For any other place 40% of salary.
HRA is exempt up to minimum of the following three amount. सबसे पहले आपको ये तीन अमाउंट बताने हैं कि आपको कितना कितना मिला है, क्या चीज। नंबर वन, कितना आपको एचआरए मिलता है, एक्चुअल एचआरए कितना मिला, rent paid minus ten percent of salary, इस सैलरी को हम बताएँगे क्या है। और अगर आप दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई यहां रहते हैं तो सैलरी का फिफ्टी परसेंट तक की लिमिट है, और अगर आप बाकी सभी जगहों पर रहते हैं तो फोर्टी परसेंट ऑफ सैलरी की लिमिट है। ठीक है सर। सबसे पहले गवर्नमेंट कह रही है कि देखो जितना भी एचआरए मिला उसमें से लेस कर लो जितना एग्जेम्प्ट है। हमने कहा सर कितना एग्जेम्प्ट है, उन्होंने कहा देखो minimum of the three amount. पहला एक्चुअल एचआरए रिसीव्ड, ये हमेशा आपको लिखा हुआ मिलता है क्योंकि गवर्नमेंट कह रही है एग्जेम्पशन कभी भी इनकम के अमाउंट से ज्यादा ना हो जाए, इसलिए ये पहली कंडीशन लिख दी हमने। सीक्वेंस पर मत जाइएगा, ठीक है। दूसरा, rent paid minus ten percent of salary, इसका मतलब नोट में सबसे पहली बात आप समझ लो, this exemption is allowed if rent is paid by the employee. अगर एम्प्लॉय किराया देता है तो ही ये एग्जेम्पशन मिलती है, अगर वो किराया ही नहीं देता तो ये अमाउंट जीरो हो जाएगा, तो फिर उसे ये एग्जेम्पशन भी नहीं मिलेगी। लेकिन हम तो हिंदुस्तान में रहते हैं, अगर एम्प्लॉय को पता चले कि किराया देने वाले व्यक्ति को एचआरए मिलता है तो वो जानते हो वो अपने पड़ोसी से कहेगा यार एक सर्टिफिकेट बना दे कि मैं तेरे घर में किराए पे रहता हूं और तुझे बीस हजार रुपया किराया देता हूं। और पड़ोसी से अच्छी टर्म्स होंगी तो पड़ोसी एग्रीमेंट बना देगा, कहेगा चलो छोड़ कोई बात नहीं, मुझे थोड़े बहुत पैसे दे दियो और तू अपने ऑफिस से बीस हजार रुपए ले लियो। तो हमारे देश में झूठा सर्टिफिकेट देना बड़ा आसान है, लेकर लोग दे देते हैं, ठीक है। या एम्प्लॉयर से सेटिंग कर लेते हैं कि सर मुझे एचआरए दिला दो, एम्प्लॉयर कहता है कोई सर्टिफिकेट बना ला मैं पास कर दूंगा, पैसे तो कंपनी के लगने हैं। खैर हम इन सब बातों की बात नहीं कर रहे, मैंने इतनी सी बात बताई कि ये डिडक्शन उनको मिलती है जो रेंट पे करते हैं, और जो रेंट पे नहीं करते वो सर्टिफिकेट बना लाते हैं, यानी हर कोई इसको क्लेम कर लेता है, ठीक है। Sir what is the meaning of salary, ये दूसरी इंपॉर्टेंट बात हो गई। What is the meaning of salary.
सैलरी अभी बताता हूं कि सैलरी में, लेकिन दो बातें ध्यान रखना कि सैलरी हमेशा लेनी है due basis for relevant period. Due basis का मतलब है ना तो एडवांस सैलरी इसमें आएगी और ना ही एरियर्स ऑफ सैलरी इसमें आएगा। और रेलिवेंट पीरियड का मतलब होता है period for which rent was paid. ठीक है, what is the meaning of salary? Now meaning of salary के बारे में भी हम बात करेंगे। बच्चा कहता है कि सर मैं तो सैलरी निकाल रहा था, हम लोग चैप्टर ही क्या पढ़ रहे हैं, हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं कंप्यूटेशन ऑफ सैलरी इनकम। तो सर मैं तो सैलरी निकाल रहा था, बेसिक आया पूरा टैक्सेबल हो गया, डियरनेस अलाउंस आया पूरा टैक्सेबल हो गया, कोई फीस मिली, कोई बोनस मिला, कोई कमीशन मिला, मैंने बताया है फुल्ली टैक्सेबल हो गया। सर हमें एंटरटेनमेंट अलाउंस मिला, मैंने कहा पहले इंक्लूड कर लो और गवर्नमेंट एम्प्लॉय हो तो बाद में जाके डिडक्शन ले लेना। फिर हमने कहा सर मुझे कोई अदर अलाउंस मिला, तो हमने रूल पढ़ लिया कि उसमें से एग्जेम्प्ट कितना था और उसमें से टैक्सेबल कितना था, ये रूल हमने डिस्कस कर लिए। सर मुझे हाउस रेंट अलाउंस मिला और हाउस रेंट अलाउंस में गवर्नमेंट ने कहा कि जितना अमाउंट रिसीव्ड है उसमें से कुछ अमाउंट एग्जेम्प्ट है और जो एग्जेम्प्ट है उसमें लिख दिया गवर्नमेंट ने कि minimum of the three amount. पहला कितना एचआरए मिला था, ठीक है, अब कितना एचआरए मिला था उस पीरियड में जिस पीरियड में आपको रेंट पे करना पड़ा, तो सर कोई दिक्कत की बात नहीं थी। फिर गवर्नमेंट ने कहा rent paid minus ten percent of salary. अब बच्चा कहता है कि सर सैलरी तो मेरी निकली ही नहीं है, सैलरी तो अभी आगे पूरा चैप्टर पढ़ना बाकी है, जब पूरा चैप्टर पढ़ लूंगा तब जाकर के सैलरी निकलेगी, अभी कैसे निकल आएगी मेरी सैलरी कितनी है। तो गवर्नमेंट ने कहा कि देखो बेटे, पूरे सैलरी चैप्टर के अंदर जब जब हम एग्जेम्पशन आपको देंगे तो एग्जेम्पशन के अंदर हम लोग लिखेंगे सैलरी, और हम ये जानते हैं कि सैलरी तो तभी निकलेगी ना जब पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। इसका मतलब एग्जेम्पशन के समय अगर कभी सैलरी वर्ड यूज होगा तो उस सैलरी को डिफाइन कर दिया जाएगा कि इस सैलरी में केवल ये वाले कंपोनेंट्स लेने हैं, सारे कंपोनेंट्स नहीं लेने। यानी एक होती है आपकी सैलरी इनकम जो कि इस पूरे चैप्टर में आप सीखेंगे, और एक होती है आपकी पर्टिकुलर इनकम की एग्जेम्पशन, जैसे कि मैं एचआरए में एग्जेम्पशन की बात आपके साथ कर रहा हूं, उस एग्जेम्पशन के अंदर बार बार लॉ सैलरी वर्ड को यूज करेगा, अभी यूज कर रहा है और आगे पता नहीं कितनी जगह मैं बार बार यूज करूंगा ये वर्ड सैलरी। तो सैलरी की कैलकुलेशन करते हुए बीच में एग्जेम्पशन में भी यूज होगा सैलरी। तो ये सैलरी कौन सी होगी? तो आपको बता दूं बेटे कि ये एग्जेम्पशन में जो सैलरी वर्ड यूज होंगे इसका मतलब टोटल सैलरी इनकम नहीं होगी, इसका मतलब होगा वो सैलरी जो कि लॉ डिफाइन करेगी। और एचआरए के पर्पस के लिए लॉ ने सैलरी को कैसे डिफाइन किया, ठीक है, मैं बता रहा हूं, ये for the purpose of HRA है, यानी किसी और पर्पस में जब सैलरी निकालूंगा तो मीनिंग बदलते जाएंगे। यहां आएगा basic salary plus dearness allowance, और डियरनेस अलाउंस में आएगा ओनली फॉर्मिंग पार्ट और plus fixed percentage of commission on sales. अब बच्चा कह रहा है कि सर ये फॉर्मिंग पार्ट का मतलब क्या है? तो ये फॉर्मिंग पार्ट आपको मैं बता दूं कि जब भी क्वेश्चन आपको बताएगा डियरनेस अलाउंस, तो डियरनेस अलाउंस हमेशा हमेशा पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा। मान लीजिए क्वेश्चन कहता है कि एम्प्लॉय को डियरनेस अलाउंस मिलता है 12,000 पर मंथ, तो जब मैं कंप्यूटेशन ऑफ सैलरी इनकम करूंगा तो यहां पर पूरा का पूरा फुल डियरनेस अलाउंस पूरे साल का यहां लिख दूंगा। लेकिन जब जब एग्जेम्पशन की बात करूंगा तब तब गवर्नमेंट कहेगी कि आपको सिर्फ और सिर्फ एग्जेम्पशन के लिए इस बात की इंपॉर्टेंस है कि फॉर्मिंग पार्ट कितना है और नॉट फॉर्मिंग पार्ट कितना है। सर ये कौन बताएगा कि फॉर्मिंग पार्ट कितना है? क्वेश्चन बताएगा। सपोज क्वेश्चन कहता है कि फॉर्मिंग पार्ट इज 70%, इसका मतलब 12,000 का 70% फॉर्मिंग पार्ट है। ये हो गया 8400 पर मंथ। और फॉर्मिंग पार्ट का रेलिवेंस सिर्फ इतना है कि while computing salary for the purpose of exemption, इसका मतलब एग्जेम्पशन की कैलकुलेशन में सैलरी कैलकुलेट करने के लिए डीए 8400 हो जाएगा। सर दोबारा बोलो, मैंने कहा देखो सैलरी इनकम कंप्यूट करते हुए डीए पूरा आएगा, लेकिन एग्जेम्पशन कंप्यूट करते हुए डीए पूरा नहीं आएगा, वो केवल उतना फॉर्मिंग पार्ट के इक्वल ही आएगा। That's it. यानी सर एग्जेम्पशन कैलकुलेट करते हुए डीए कम आएगा, यस कम लेना है, एग्जेम्पशन की कैलकुलेशन में उतना लेना है जितना आपका क्वेश्चन ने फॉर्मिंग पार्ट कह रखा है। सर ये फॉर्मिंग पार्ट कहता कौन है? ये एम्प्लॉयर एम्प्लॉय आपस में तय कर लेते हैं कि जब जब आपको एग्जेम्पशन का बेनिफिट दिया जाएगा तब तब डीए की अमाउंट कम हो जाएगी। सर एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को दिया कितना होगा? पूरा दिया होगा। सर टैक्सेबल कितना होगा? पूरा होगा। लेकिन गवर्नमेंट जब एग्जेम्पशन कंप्यूट करेगी तो वो डीए की वैल्यू केवल उतनी लेगी जितना आपके एम्प्लॉयर ने फॉर्मिंग पार्ट डिफाइन कर रखा था। बार बार रिपीट करता रहूँगा, अब आप अपने माइंड में अननेसेसरी कंफ्यूजन लाओगे तो आपको कभी भी समझ में नहीं आएगा। मैंने आपको दो तीन मोटी मोटी बातें कही। पहली, employee will get full amount of DA, यानी एम्प्लॉय को डीए पूरा 12,000 ही मिलेगा। अगर क्वेश्चन में 15 का होगा तो 15 मिलेगा। Number 2, DA is always fully taxable. तीसरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यही है कि DA forming part means while calculating exemption DA will be included कितना? To the extent of DA multiplied by forming part percentage. यानी एग्जेम्पशन की कैलकुलेशन में उसे कम लेना होगा। कितना कम लेना होगा तो ये एम्प्लॉयर से पूछ के आइए, और हमारे क्वेश्चन में तो हमें बता दिया जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं आएगी। तो पहले एक सिंपल सा क्वेश्चन करेंगे और उसके बाद इसके अंदर और डिटेल गहराई में आपके साथ बातें करेंगे। बेटे जब हम आपको एचआरए पढ़ाएँगे तो हम आपको बहुत डिटेल में पढ़ाएँगे। सैलरी चैप्टर में जब हम एक कंपोनेंट को सिखाते हैं तो डिटेल में सिखाते हैं, समय लगता है, लेकिन जब आखिरी में जाके कंप्लीट क्वेश्चन करते हैं ना तो इतने लंबे चौड़े क्वेश्चन नहीं आते। इसलिए अभी से अपने माइंड के ऊपर इतना प्रेशर मत डालना कि आपको सैलरी टफ लगनी शुरू हो जाए। हम प्रैक्टिस करते जाएँगे, लॉ को रिवाइज करते जाएँगे, प्रैक्टिस करेंगे, लॉ रिवाइज करेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, लॉ रिवाइज करेंगे, आप अपने आप कंफर्टेबल हो जाएँगे। तो डर के मत बैठना, क्वेश्चन करना शुरू कर देना, ठीक है? ठीक है सर। ये देखो, हमारी बुक कह रही है कि A is entitled to basic salary of 50,000 per month, dearness allowance of 10,000 per month. आगे लिखा हुआ है 40% of which forms part of retirement benefit, यानी कि एग्जेम्पशन निकालते हुए डीए 10,000 से घट के 4,000 रह जाएगा, 40% हो जाएगा, only for exemption purpose. He is also entitled to HRA of 20,000 per month, ठीक है। He actually pays 20,000 per month as rent for a house in Delhi. वो बता रहा है कि मैंने रेंट कितना दिया और मैं दिल्ली में रहता हूं। इस बात की इंपॉर्टेंस है कि वो रहता कहां है, क्योंकि एक क्लॉज है जो कह रहा था दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, इनके लिए 50% होगा। कंप्यूट टैक्सेबल एचआरए, वो कह रहा है एचआरए कितना टैक्सेबल होगा ये बताओ। मैं आपको दोनों बातें बताऊंगा, सैलरी इनकम भी कंप्यूट करके दिखाऊंगा और एचआरए की कंप्यूटेशन भी करके दिखाऊंगा। सर कितना आसान क्वेश्चन है, इलस्ट्रेशन 4.6, लेकिन बच्चे क्योंकि पहली बार कर रहे हैं इसलिए बच्चे घबरा रहे हैं। बच्चे कह रहे हैं सर हम नहीं घबराते, आपके टाइम में बच्चे घबराया करते थे, आजकल तो बच्चे बिल्कुल भी नहीं घबराते, इसलिए बार बार ये मत कहा करो हम घबराते हैं। मैंने कहा ओके सॉरी, क्या निकाल रहा हूं मैं? सर आप दोनों काम करो, कंप्यूटेशन ऑफ सैलरी सबसे पहला बेसिक सैलरी पूरी की पूरी टैक्सेबल होती है। हमें कहा गया है कि बेसिक सैलरी है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ, तो ट्वेल्व मंथ का हो गया सिक्स लाख। दूसरा dearness allowance ten thousand per month, आँख बंद कर दो, फॉर्मिंग पार्ट है कि नहीं है, टैक्सेबल है, एक लाख बीस हजार। इसका मतलब एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को पचास हजार बेसिक सैलरी दी है और दस हजार डियरनेस अलाउंस पर मंथ दिए हैं, कैश दिया है, और गवर्नमेंट कह रही है वो कैश दिया है तो वो टैक्सेबल है। ठीक है सर, क्या कोई फी मिली है? नहीं। क्या कोई बोनस मिला है? नहीं। क्या कोई कमीशन मिली है? नहीं। मिली होती तो मैं टैक्स कर देता। ठीक है, और क्या मिला है? और मिला है सर उसको एचआरए। एचआरए मिला है ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ, तो एचआरए हो गया ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ, दो लाख चालीस हजार। इसमें से एग्जेम्प्ट होगा, कितना एग्जेम्प्ट होगा? नीचे वर्किंग नोट में चलते हैं। Calculation of exemption of HRA, exempt, पहले लॉ याद करो, exempt up to minimum of following. सबसे पहले लॉ याद करो, लॉ कहता है कि सबसे पहले तो बताओ एक्चुअल एचआरए कितना मिला था। सर एक्चुअल एचआरए मिला था twelve twenty thousand per month, बारह महीने के लिए दो चालीस। इसके पीछे लॉजिक ये है कि एग्जेम्पशन कभी भी इनकम के अमाउंट से ज्यादा ना हो, इसलिए पहले ही गवर्नमेंट ने कहा कि पहले तो लिमिट लगा लो कि एग्जेम्पशन इससे ज्यादा नहीं होगी। दूसरा ये बताओ रेंट कितना पे किया था और ये बताओ कि टेन परसेंट ऑफ सैलरी कितनी थी। सर रेंट भी हमें दिया हुआ है ट्वेंटी थाउजेंड। अब बताओ टेन परसेंट ऑफ सैलरी, सैलरी में क्या लेना है? तो सैलरी में लेना है बेसिक, तो बेसिक तो हो गया सर छह लाख रुपए प्लस डीए, डीए एग्जेम्पशन में उतना लेना है जितना फॉर्मिंग पार्ट हो, और सर हमारे पास डीए का फॉर्मिंग पार्ट क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ 40% है, plus fixed percentage of commission लेनी है। सर क्वेश्चन में कमीशन थी नहीं, ठीक है अगली बार आ जाएगी। लो जी और कुछ था नहीं, तो सर ये हो गया 2,40,000 माइनस, पहले इसको सॉल्व करो, 1,20,000 का 40% हो गया 48,000, तो ये हो गया 48,000 और ये हो गया आपका 6 लाख, तो टोटल हो गया 6,48,000, तो ये हो गया 64,800। 10% ऑफ 6,48,000। ये मैं आपको समझा रहा हूं इसीलिए इतनी डिटेल में लिख रहा हूं, एग्जाम में इतना डिटेल में लिखने की आवश्यकता नहीं होती। ठीक है सर लिख देंगे, क्या हो गया, हमारे पास तो एग्जाम में टाइम ही टाइम रहता है, आधा पेपर तो <laughs> आता ही नहीं होगा, हैं? अरे बेटे नहीं, पूरा पेपर आपको आएगा, घबराने की कोई बात नहीं है। तीसरा क्लॉज बताओ सर, क्योंकि वो दिल्ली में रहता है तो 50% ऑफ सैलरी, और सैलरी में वही लिया जाता है बेसिक पूरा का पूरा, डीए लेते हैं लेकिन फॉर्मिंग पार्ट तक का पोर्शन लेते हैं, तो 48,000 और कमीशन थी नहीं, तो ये कितना हो गया 6,48,000, तो ये हो गया सर 3,24,000। मुझे चुनना है कि तीनों में से मिनिमम कौन सा है, मिनिमम ऑफ द थ्री, ये मुझे चूज करना है। आइए देखें, पहला है 240। अच्छा सर इसको सॉल्व तो किया नहीं आपने, ओहो इसको सॉल्व भी तो कर ले। क्लॉज नंबर 2 को 2,40,000 माइनस 64,800, 175,200। तो मुझे चाहिए मिनिमम। एक अमाउंट ये है क्लॉज नंबर 1, सेकंड क्लॉज का फाइनल अमाउंट ये है और थर्ड क्लॉज का फाइनल अमाउंट ये है, और मेरे पास मिनिमम अमाउंट यही निकल के आता है 1,75,200। तो मेरे पास तीनों कैलकुलेशन करने के बाद एग्जेम्प्ट अमाउंट आया as per working note 1,75,200। Less कर दीजिए, तो टैक्सेबल अमाउंट आ गया 64,800।
अच्छा जी, ये बताइए क्या आपको कोई और क्वेश्चन के अंदर अमाउंट दिया हुआ है? नो, और कोई अमाउंट है नहीं, तो यही मेरी सैलरी की इनकम बन गई। Six lakh plus one lakh twenty thousand plus sixty four thousand eight hundred. तो सैलरी इनकम मांगी नहीं है, मैंने वैसे ही निकाल दी, हमसे तो केवल यही मांगा गया था। आगे बढ़ते हैं। नोट में ये नोट नंबर वन था, meaning of salary note number two था, now note number three. Note number three, calculation of HRA is done on annual basis if there is no change in the following factors. बात दरअसल यह है कि एचआरए की कैलकुलेशन मंथली बेसिस पर होनी चाहिए, लेकिन मेरे किसी फैक्टर में कोई बदलाव नहीं था, इसीलिए मैंने एनुअल बेसिस पर कैलकुलेशन करके आपको दिखाई। ये मैंने एनुअल बेसिस पर कैलकुलेशन की, पूरे साल का रेंट पेड, पूरे साल का एचआरए, पूरे साल का रेंट पेड, पूरे साल की सैलरी। क्यों? क्योंकि मंथली बेसिस में कोई चेंज नहीं था। लेकिन अगर कोई चेंज आ जाएगा तो लॉ कहता है फिर आप एनुअल काम नहीं करेंगे, फिर आप पीरियड का अलग-अलग काम करोगे। क्या मतलब है सर? देखो जी, आपका सबसे पहला अमाउंट होता है एचआरए, दूसरा अमाउंट होता है रेंट पेड, तीसरा अमाउंट होता है सैलरी और चौथा अमाउंट होता है प्लेस। एचआरए की एग्जेम्पशन में चार चीजों को यूज किया गया है, या चार टर्म्स कह लीजिए या चार कंडीशंस कह लीजिए, इनको यूज किया गया है। लॉ कहता है कि अगर इनमें कोई चेंज हुआ ही नहीं पूरे साल, अगर इनमें कोई चेंज नहीं हुआ तो आप अपनी कैलकुलेशन एनुअल बेसिस पर कर लो, मतलब पूरे 12 महीने का रेंट पेड, 12 महीने की सैलरी, 12 महीने का एचआरए सब इकट्ठा करके काम कर लो। लेकिन अगर मान लीजिए बीच में आपका कभी एचआरए इंक्रीज डिक्रीज हो जाए, मान लीजिए आपका रेंट पेड कभी इंक्रीज डिक्रीज हो जाए, मान लीजिए आपकी सैलरी कभी इंक्रीज डिक्रीज हो जाए, या आपका प्लेस चेंज हो जाए, बड़े शहरों से आप छोटे शहर में चले गए, छोटे से बड़े में आ गए, तो 50-40 फर्क पड़ जाएगा। अगर ऐसा कुछ भी हुआ हो तो फिर लॉ कहता है कि जैसे ही इन चारों में कोई चेंज आ जाए उतना पार्ट की कैलकुलेशन अलग, फिर जैसे ही किसी और में चेंज आए, किसी भी एक में भी चेंज आ जाए, उतनी कैलकुलेशन अलग, इसकी कैलकुलेशन अलग, इसकी कैलकुलेशन अलग। यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक की कंप्यूटेशन अलग, यहाँ से लेकर यहाँ की अलग, यहाँ अलग, यहाँ अलग और यहाँ अलग। चार में से अगर किसी भी फैक्टर में चेंज आ जाए तो उतने पार्ट तक की कंप्यूटेशन अलग, उसके बाद जब तक कोई और चेंज नहीं आ जाता किसी भी चार कंपोनेंट के अंदर तब तक की कैलकुलेशन अलग। आइए जी, Calculation of HR is done on annual basis if there is no change in any of the following factors. पहला एचआरए में, दूसरा रेंट में, तीसरा आपकी सैलरी के पोर्शन में, और चौथा आपके प्लेस ऑफ रेजिडेंस में। ठीक है, if there is change in any one of the above four factors, then computation shall be done separately. तो फिर आपको कैलकुलेशन सेपरेटली करनी है। ठीक है सर, कोई ऐसा क्वेश्चन करके दिखाओ कि जिसमें कुछ चेंज आया हो। मैंने कहा रुकिए हम चेंज करते हैं। ओके, तो मैं आपके साथ लेता हूँ प्रॉब्लम नंबर 2।
ये हमारी बुक का पेज नंबर 44 है और इस 44 पेज नंबर पे ये प्रॉब्लम नंबर 2 दी हुई है। पढ़िए। <clears throat> R is employed with XY Limited on a basic salary of 5,000 per month. He is entitled to dearness allowance at the rate of 100% of basic salary, 50% of which is included in the salary as per the terms of employment. इसका मतलब है forming part. The company gives him HRA of 3,000 per month, which was increased to 3,500 on 1/1/2016. ठीक है। He also got an increment of 500 in the salary from 1st of February. और rent paid during the previous year is as under. अप्रैल मई में कोई रेंट नहीं था, जून से अक्टूबर तक 3000 का रेंट था गाजियाबाद में, उसके बाद नवंबर से लेकर मार्च तक 4000 हो गया, दिल्ली में शिफ्ट हो गया। Compute his gross salary for the assessment year 16-17। वो कह रहे हैं आपको ग्रॉस सैलरी निकाल के दिखानी है। बताइए कौन सा क्वेश्चन कर रहे हैं? अनसॉल्व क्वेश्चन है, प्रॉब्लम नंबर 2, पेज नंबर है 44। मैंने आपसे चार बातें कही। मैंने कहा ये बताइए कि एचआरए में कोई चेंज आया हो या रेंट पेड में कोई चेंज आया हो या सैलरी में चेंज आया हो या प्लेस ऑफ रेजिडेंस में चेंज आया हो। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन कह रहा है अप्रैल और मई, इसका मतलब 1 जून को इससे पहले रेंट पेड चल रहा था 0, अप्रैल और मई में रेंट चल रहा था 0, और फिर जून से आपका रेंट चालू हुआ, जून से आपका रेंट चालू हो गया 3000 पर मंथ। कब तक? अप टू अक्टूबर। इसका मतलब नवंबर में आपका रेंट हो गया 4000, यानी नवंबर से आपका रेंट हो गया 4000।
जून से लेकर अक्टूबर तक, जून से लेकर अक्टूबर तक ये आपकी लोकेशन थी गाजियाबाद यूपी, और उसके बाद आपकी लोकेशन हो गई दिल्ली नवंबर से। क्वेश्चन कह रहा है कि आपकी बेसिक सैलरी थी 5000 और एचआरए था 3000, जो कि जनवरी में बढ़ के हो गया था 3500। इसका मतलब जनवरी में आपकी सैलरी हो गई थी 3500 और जनवरी से पहले आपकी सैलरी थी 3000 पर मंथ। एक जीरो एक्स्ट्रा लग गया, 3000 पर मंथ। उसके बाद हो गई 3500 पर मंथ। अच्छा सर ये आपने गलत लिखा, एचआरए चल रहा था 3000 पर मंथ और ये हो गया 3500 पर मंथ। बेसिक सैलरी फरवरी में बढ़ गई। बेसिक सैलरी आपकी चल रही थी 5000 पर मंथ और ये हो गई 5500 पर मंथ। थोड़ी सी कंसंट्रेशन की जरूरत पड़ेगी। देखिए सबसे पहले आपके अप्रैल और मई में सभी फैक्टर सेम रहे, उसके बाद जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, इनमें सभी फैक्टर सेम चले। उसके बाद नवंबर और दिसंबर में सेम रहे। फिर उसके बाद में जनवरी में फिर चेंज आया और फरवरी और मार्च ये दो फैक्टर सेम रहे। बहुत कंसंट्रेशन से आपने पढ़ना है, चारों में से किसी में भी चेंज आएगा तो वहाँ के बाद कैलकुलेशन अलग हो जाएगी। ठीक है सर, आइए जी अब मेरे साथ साथ एग्जेम्पशन की कैलकुलेशन कर लेते हैं पहले। ठीक है, पहले हम कैलकुलेशन ऑफ एग्जेम्पशन कर लेते हैं।
सर थोड़ा काम बढ़ गया है। मैंने कहा हाँ थोड़ा काम बढ़ गया, कुछ नहीं। नंबर वन, अप्रैल और मई, since no rent was paid therefore कोई एग्जेम्पशन नहीं मिलेगी। नंबर टू, अब अगला आ गया जून से लेकर अक्टूबर तक, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, फाइव मंथ्स के लिए मिनिमम ऑफ फॉलोइंग ढूंढना है। Minimum of following, number one, HRA कितना मिला? तो सर यहाँ चल रहा था HRA three thousand per month, three thousand per month, पंद्रह हजार। Rent paid minus ten percent of salary. अच्छा जी, रेंट पेड चल रहा था थ्री थाउजेंड रुपीज पर मंथ, यहाँ से लेकर यहाँ तक थ्री थाउजेंड रुपीज पर मंथ, और सैलरी चल रही थी आपकी बेसिक थी फाइव थाउजेंड, बेसिक थी आपकी फाइव थाउजेंड, और डीए चल रहा था हंड्रेड परसेंट, लेकिन फॉर्मिंग पार्ट था हाफ, तो यानी पच्चीस सौ रुपए पर मंथ का आपका फॉर्मिंग पार्ट था डीए का, इनटू फाइव मंथ्स, ये मंथली है, इनटू फाइव मंथ्स, तो सर पंद्रह हजार minus seventy five hundred into five, ten percent of thirty seven thousand five hundred, तो पंद्रह हजार minus three seven five zero, ये अमाउंट आ गया इलेवन थाउजेंड टू फिफ्टी। और तीसरा था फिफ्टी परसेंट ऑफ सैलरी, और सैलरी मैंने निकाल ली थी five thousand plus twenty five hundred, seventy five hundred, five months के लिए। सर ये तो गाजियाबाद में है, फोर्टी परसेंट, ओ सॉरी, 15,000। इनमें से मिनिमम कौन सा हुआ? 11,250। तीसरा कैलकुलेशन करना होगा। अब पीरियड है नवंबर दिसंबर। मैं बिल्कुल भी आराम से नहीं बनाऊँगा, आपको समय चाहिए, वीडियो रोक करके कैलकुलेशन करते रहिए। हो सकता है मुझसे गलती हो जाए तो आप अपने ऊपर कॉन्फिडेंस रखना। आगे बनाओ, नवंबर दिसंबर का बनाओ। मिनिमम ऑफ फॉलोइंग थ्री अमाउंट्स। पहला ऐसे लिख लो ए, ए बी और सी। तो ए, ए में हम लेते हैं एच आर ए। तो सर एच आर ए तो हमारा फरवरी में बढ़ेगा ना, जनवरी में बढ़ा है, तो नवंबर और दिसंबर के अंदर, नवंबर और दिसंबर के अंदर एच आर ए चल रहा था वही 3000 पर मंथ, 6000। अच्छा जी, रेंट पेड, रेंट पेड हो गया था 4000 पर मंथ, तो रेंट पेड हो गया 8000 माइनस 10% ऑफ सैलरी, और सैलरी हमारी जनवरी में जाकर के बढ़ रही है, फरवरी में सैलरी फरवरी में जाके बढ़ी है, सैलरी यहाँ फरवरी में बढ़ी है और एच आर ए यहाँ जनवरी में बढ़ा है। ये मैंने करेक्शन किया है, सैलरी फेब में इंक्रीज हुई है और एच आर ए जनवरी में इंक्रीज हुआ है। तो सैलरी आएगी हमारी, सेम सैलरी चल रही है अभी हमारी, 5000 रुपीज प्लस 2500, 7500 और 2 मंथ के लिए, तो ये आ जाएगा 8000 माइनस 15,000 का 10% 1500 रुपए, 6500। और तीसरा लोकेशन चेंज टू दिल्ली, तो 50% ऑफ सैलरी, तो ये आ जाएगा 7500। इनमें से मिनिमम आ जाएगा सर 6000।
ठीक है, जनवरी तो पहला एचआरए रिसीव्ड, तो जनवरी के बाद एचआरए हो गया 3500, rent paid minus 10% of salary, तो रेंट पेड चल रहा है हमारा 4000 रुपीज पर मंथ, सैलरी चल रही है 7500, फरवरी में जाके इंक्रीज होगी तो 7500 का 10% हुआ 750, तो ये हो गया 3250। और तीसरा हो गया 50% ऑफ एचआरए, तो 50% ऑफ एचआरए है 3500। सर क्या कर रहे हो आप, 50% ऑफ सैलरी होता है, सैलरी चल रही है 7500, 7500 का 50% 3750 होगा। एक भी गलती हुई नहीं, हम फंस जाएँगे। बार बार रिपीट करने से ना मोनोटोनस हो जाता है, मोनोटोनस हो जाता है तो फिर दिक्कत आनी शुरू हो जाती है। तो ये हो जाएगा मिनिमम अमाउंट 3250। अब रह गया फरवरी और मार्च। लेंदी क्वेश्चन एग्जाम के लिए नहीं है, समझाने के लिए, ताकि आप कंसेप्ट को ना अच्छे से समझ जाओ, घबराओ नहीं। अब ये मेरी फिफ्थ कैलकुलेशन है, लास्ट। इसमें फरवरी और मार्च दो महीने का होगा। पहला एचआरए रिसीव्ड, तो 2 मंथ्स का एचआरए हो गया 7000 rupees. Rent paid minus 10% of salary, तो रेंट पेड 2 महीने का हो गया 8000। और अब जो सैलरी हो गई है वो हो गई है बेसिक 5500 और ये हो गई है 2750 मल्टीप्लाइड बाय 2, तो 5500 प्लस 2750, 8250 मल्टीप्लाइड बाय 2, 16500। तो 8000 माइनस 10% ऑफ 16500, ये हो गया 6350। और तीसरा दिल्ली में शिफ्ट हो गया ना, तो 50% ऑफ सैलरी 8250, तो हमारा ये मिनिमम हो गया। तो मेरी टोटल एग्जेम्पशन क्या बनी? अप्रैल में 0, उसके बाद जून से लेकर अक्टूबर तक 11,250, उसके बाद नवंबर दिसंबर 6,000, जनवरी 3,250, फरवरी और मार्च 6,350। तो टोटल एग्जेम्पशन बन गई ग्यारह दो सौ पचास प्लस छह हजार प्लस बत्तीस सौ पचास प्लस 6350, 26,850। आइए अब हमसे पूछा गया था कंप्यूटेशन ऑफ सैलरी इनकम। बेसिक 5000 बेसिक मिला उसको 10 महीने के लिए, फिर फरवरी में आपका बेसिक बढ़ा दिया गया, 5500 मिला 2 महीने के लिए, तो 50,000 प्लस 11,000 तो 61,000। डियरनेस अलाउंस था 100% ऑफ बेसिक सैलरी, तो ये भी हो गया 61,000। उसके बाद था एचआरए। एचआरए आपको रिसीव हुआ था एचआरए आपको रिसीव हुआ था 3000 पर मंथ, जो कि इंक्रीज होके हो गया था 3500। तो एचआरए मिला था 3000 फॉर 9 मंथ और 3500 फॉर 3 मंथ्स। ये हो गया 10,500 रुपए माइनस एग्जेम्प्ट। सर ये कैसे हो गया, एग्जेम्पशन का अमाउंट ज्यादा कैसे चला गया? अच्छा ये हमने गलत किया ना, 3000 इंटू 9 और 3500 इंटू 3, 37,500। इसमें से एग्जेम्प्ट होगा 26,850। ये हो गया सर 10,650। तो हमारी ग्रॉस सैलरी इनकम बन गई 61,000 into 2 plus 10,650, 1,32,650। अब बेटे मैं आपको होमवर्क में दे रहा हूं 4.7 इलस्ट्रेशन और 4.8 इलस्ट्रेशन। आप सभी को होमवर्क में करना है इलस्ट्रेशन नंबर 4.7 और 4.8, और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करना है। मेरे लिए छोड़ना नहीं है, रूल पढ़ना है, और जब फैक्टर्स में चेंज हो गया तो आपने कैलकुलेशन अलग करनी है। तो 4.7 में कंप्यूटेशन 2 बार होनी है और शायद 4.8 में 3 बार होनी है। मैंने आपको 5 बार की कंप्यूटेशन करके दिखाई है। चलिए, तो ये हमारा अलाउंसेस का पार्ट कंप्लीट हो गया। ठीक है सर, क्वेश्चन आप ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे सैलरी के अगले सेक्शन के लिए।